आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मिस्टेक ऑफ फैक्ट और मिस्टेक ऑफ Law, इन दोनों में क्या डिफरेंस है और ये कौन से प्रोविजंस में दिए गए हैं, इनका क्या रेलेवेंस है। ये जनरल एक्सेप्शंस में दिए गए हैं और बेसिकली ये एक पर्सन को एग्जेम्प्ट करते हैं लाइबिलिटी से। ये कौन कौन से सेक्शंस में है? सेक्शन 76 और सेक्शन 79 इंडियन पीनल कोड में। अब एक ये मैक्सिम है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हाफ हाफ करके भी आपके एग्जाम में आ जाता है, जरूरी नहीं है कि ये पूरा ही पूछेंगे। अब ये क्या कहता है, ignorantia facit doth excusat, ignorantia juris non excusat. अब आपको जो कुछ याद करने के लिए चीजें वो ये कि फैसिट से याद रखिए फैक्ट और जूरिस से याद करिए Law, ठीक है। ये कहता है इग्नोरेंशिया फैसिट डॉथ, इसका मतलब जो इग्नोरेंस, इग्नोरेंशिया का मतलब हो गया इग्नोरेंस, फैसिट का मतलब फैक्ट, एक्सक्यूजेट मतलब एक्सक्यूज। एक फैक्ट का इग्नोरेंस जो होता है वो एक्सक्यूजेबल है, जूरिस का, अब यहाँ पे फिर से इग्नोरेंस, यहाँ पे क्या आ गया, नॉन आ गया। Law का इग्नोरेंस जो है वो एक्सक्यूजेबल नहीं है, ठीक है। आपको हाफ में भी पूछा जा सकता है, इसका मतलब फैक्ट का इग्नोरेंस एक्सक्यूजेबल है और Law का इग्नोरेंस एक्सक्यूजेबल नहीं है, ठीक है। ये दोनों हाफ हाफ में भी डिवाइड हो जाता है। ये क्या कहता है आगे, ये पॉइंट्स है आपके, ignorance of fact is excused, ignorance of law is not excused, ठीक है। इग्नोरेंस ऑफ फैक्ट क्यों एक्सक्यूजेबल है? Because the man who is mistaken about the existence of a fact, जो एक पर्सन है वो मिस्टेकन में है, मतलब उसे गलती है कि भाई जो फैक्ट है वो है या नहीं उसे पता ही नहीं, उसको उस फैक्ट के बारे में ही गलत फहमी है, तो वो उस मोमेंट पे, उस गलत फैक्ट में, उस गलत सर्कमस्टांसेस में जो उसके माइंड में है, वो एक नेसेसरी इंटेंशन नहीं फॉर्म कर पाता। इसलिए जब उसका इंटेंशन ही सही नहीं था, उसके अकॉर्डिंग नहीं था, तो जो एक्ट उसने किया, चाहे वो क्राइम बनता है, that man is not responsible in law for his deeds, ठीक है। ये आपका मैक्सिम है, इसमें ये कहता है कि फैक्ट जो है वो एक्सक्यूजेबल है और जो Law है वो एक्सक्यूजेबल नहीं है, क्योंकि फैक्ट के केसेस में एक पर्सन वो नेसेसरी इंटेंशन जो फॉर्म करना चाहिए एक एक्ट को कंप्लीट करने के लिए, वो फॉर्म नहीं कर पाता है, इस वजह से उसे एक्सक्यूज कर दिया जाता है। अब मिस्टेक ऑफ Law जो है वो एक्सक्यूजेबल क्यों नहीं है? क्योंकि हर एक इंसान, एवरी मैन is presumed, हम प्रिज्यूम करते हैं कि सबको Law पता होगा। अब मान लो एक छोटा बच्चा है, उसे पता है कि मुझे नहीं पता कि ड्राइविंग लाइसेंस लेके ही जाना पड़ता है गाड़ी चलाने के लिए, ठीक है, लेकिन ये जो है उसके पेरेंट्स, उसके गार्जियंस हैं, तो उसे अलाउ नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे देश में या पूरे इंडिया में क्या पूरे वर्ल्ड में ये माना जाता है कि जो Law है हर किसी को पता होना चाहिए, तभी तो हम उसे अबाइड कर पाएंगे। तो ये क्या कहता है, mistake of law is no excuse as every man is presumed to know the law, hence responsible in case of breach. अगर फिर Law का आप ब्रीच करोगे तो आप रिस्पॉन्सिबल होगे, क्योंकि अगर हम ये लोग ये कहने लगे कि भाई हमें तो Law ही नहीं पता था, मर्डर करने पर सजा होती है ये तो हमें पता ही नहीं था, मर्डर भी एक पनिशमेंट देने वाला एक ऑफेंस है ये भी नहीं पता था, तो सभी जो है आजाद घूमेंगे, फ्री घूमेंगे, किसी को भी सजा नहीं होगी, क्योंकि हम तो ये बहाना ले सकते हैं कि हमें Law पता ही नहीं है, ठीक है। अब हम जो इसके प्रोविजंस दिए हुए हैं बेयर एक्ट में, वहाँ से डायरेक्ट पढ़ेंगे ये क्या कहता है। अब देखिए ये आ गया आपका चैप्टर 4 जनरल एक्सेप्शंस। ये क्या कहता है? Act done by a person bound, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, बाउंड, और by mistake of fact believing himself bound, ठीक है। कोई भी पर्सन अगर एक एक्ट करता है जो कि वो क्या सोचता है कि वो बाउंड है, या मिस्टेक ऑफ फैक्ट से सोचता है कि वो बाउंड है बाय Law वो करने के लिए, तो वो क्या कहता है? Nothing is an offence which is done by a person. यहाँ पे नथिंग लगने से ये कह रहा है कि कोई भी वो चीज ऐसा ऑफेंस नहीं है जो कि एक पर्सन ने reason of mistake of fact, ठीक है, उसने बोला है कि रीजन ऑफ मिस्टेक की ऑफ फैक्ट की वजह से करता है, not by mistake of law, ठीक है। और ये किस उसमें करता है? गुड फेथ में करता है कि भाई गुड फेथ में एक पर्सन ने मिस्टेक ऑफ फैक्ट में एक काम किया, एक कार्य किया, अपने आप को believes himself to be bound by law, और उसे लगता था कि ये करना उसकी एक ड्यूटी है क्योंकि वो Law से बाध्य है, बंधा हुआ है। अब इसमें इलस्ट्रेशन दी हुई है, ये क्या कहता है? A a soldier fires on a mob by the order of a superior officer in conformity with the commands of the law. A has committed no offence. एक सोल्जर ने अगर बहुत सारे लोगों के ऊपर गोलियाँ चलाई अपने अफसर के डायरेक्शन पे, तो उसने कोई भी ऑफेंस नहीं किया है क्योंकि वो अपने सुपीरियर ऑफिस के ऑफिसर के डायरेक्शन से बाध्य था। उसे लगा कि Law ऑफिसर ने मुझे कहा गया है, चाहे उस ऑफिसर ने सही कहा या ग-, गलत कहा, उसकी कोई गलती नहीं है, ठीक है। दूसरा इलस्ट्रेशन क्या कहता है? A an officer of a court of justice, A जो था वो कोर्ट में एक ऑफिसर था, उनको क्या कहा गया कि आपको वाई को अरेस्ट करना है, ठीक है। ए ने अच्छे से इंक्वायरी करके after due inquiry believing Z to be Y, उसने बिलीव किया कि जो जेड था वही वाई है। लोगों से पूछा, लोगों ने कह दिया हाँ जेड ही वाई है, उसने जेड को अरेस्ट कर लिया, अरेस्ट जेड। ए ने कोई भी ऑफेंस नहीं किया क्योंकि उसको लगा कि वो बाउंड है बाय Law, कि Law में उसे क्या कहा गया है कि ऑर्डर हुआ है कि वाई को पकड़ के लाया जाए, उसे लगा जेड ही वाई है, तो बेचारे ने तो गुड फेथ में, गुड फेथ में बिलीव करते हुए कि जो वो कर रहा है वो सही है क्योंकि Law में उसे कहा गया है, लेकिन क्या था, मिस्टेक ऑफ फैक्ट तो था कि भाई फैक्ट मिस्टेक कैसे हुआ कि जो उसने किसको पकड़ लिया, जेड को पकड़ना था वाई को, तो मिस्टेक ऑफ फैक्ट तो हो गया, लेकिन उसने गुड फेथ में काम किया, कोर्ट के ऑर्डर के हिसाब से काम किया, अपने आप को सही सोचते हुए काम किया, इसलिए जो भी उसने कार्य किया वो कार्य में उसको सजा नहीं होगी। नहीं तो अगर अननेसेसरी अगर वो जेड को पकड़ लेता ना तो उसको क्या होता, रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट हो जाता, जबरदस्ती किसी को पकड़ लिया उसकी सजा हो जाती। इस वाले केस में नहीं होगा क्योंकि उसने गुड फेथ में किया, उसे पता ही नहीं था कि जिसको वो पकड़ रहा है असल में वो वाई है ही नहीं, वो जेड है। अब हम दूसरा आपका प्रोविजन देखते हैं, वो दूसरा वाला प्रोविजन कौन सा है, सेक्शन 79।
अब ऊपर आपने देखा बाउंड बाय the law, अब इधर आपका क्या है 79 में जस्टिफाइड, बी जे बाजा, ऐसे करके आप याद कर लीजिए। 76 में बाउंड है और 79 में जस्टिफाइड है। Act done by a person justified और by mistake of fact believing himself justified by law, सब सेम है लेकिन यहाँ पे जस्टिफाइड है, वहाँ पे बाउंड था। Nothing is an offence which is done by a person who is justified by law और by reason of mistake of fact, not by mistake of law, क्योंकि mistake of law is not excusable, वहाँ पे सजा होएगी अगर आप मिस्टेक ऑफ लॉ से कुछ काम करते हो, ये मिस्टेक ऑफ फैक्ट है। फिर से वही गुड फेथ में, ठीक है, believing himself to be justified by law. अब ये अपने आप को ये भी सोचता है कि जो मैं कर रहा हूँ वो जस्टिफाइड भी है लॉ से, उस वाले केसेस में आपका 79 लगता है। अब ये क्या कहता है, A C Z commits what appears to A to be a murder. A ने जेड को देखा कि वो कुछ ऐसा कर रखा था जो ए को लगा कि जेड एक मर्डर कर रखा है। ए इन द एक्सरसाइज, ठीक है, in good faith of the power which the law gives to all persons, ठीक है, ए ने गुड फेथ में देखा और ये सोचा कि जो पावर हमें हर एक इंसान को हमारे कर्तव्य में दी जाती है कि अगर कोई मर्डर कर रहा हो तो उन केसेस में क्या करना चाहिए, वैसा सोचते हुए उसने जेड को पकड़ लिया, ठीक है, कि भाई मैं जेड को जो है प्रॉपर अथॉरिटीज के पास लेके जाऊँगा। ए ने कोई ऑफेंस नहीं किया, बल्कि जबकि बाद में उसे पकड़ लिया ना जेड को, तो पता चला असल में जेड को कोई और मार रहा था। मान लो एक्स है, एक्स मार रहा था, जेड तो अपना बचाव कर रहा था, असल में पकड़ना एक्स को था लेकिन उसने जेड को पकड़ लिया। तो उस वाले केसेस में चाहे उसने जेड को पकड़ा लेकिन उसकी कोई गलती नहीं थी, क्योंकि उसे क्या लगा वो जस्टिफाइड है। ऐसा कहते हैं ना कि अगर हम कोई किसी को मार रहा हो तो हमारी ये ड्यूटी होती है, हमें लॉ में भी कहा गया कि सेल्फ डिफेंस के लिए या किसी और को बचाने के लिए अगर आप किसी का मर्डर कर दो या पकड़ लो तो वो सही है, उसमें आपको सज़ा नहीं होगी। उसी तरह से ए ने ये सोचते हुए कि मैं भी जस्टिफाइड हूँ क्योंकि जेड किसी का मर्डर कर रहा है तो मुझे भी जेड को पकड़ लेना चाहिए, उसने जेड को पकड़ लिया। उस केस में चाहे उसे जेड को नहीं पकड़ना चाहिए था क्योंकि जेड तो अपना ही बचाव कर रहा था, लेकिन उसे सजा नहीं होगी क्योंकि उसने वो एक्ट किया जो कि जस्टिफाइड बाय लॉ था और गुड फेथ में किया, और उसने मिस्टेक ऑफ फैक्ट में किया कि उसे सर्कमस्टांसेस सही से समझ नहीं आए, फैक्ट्स की मिस्टेक हो गई उससे। ठीक है, अब हम कुछ एग्जाम्पल्स लेके आपसे आगे और बढ़ते हैं। ये एक बहुत फेमस केस है आर वर्सेस टॉल्सन का। इसमें ये मिसेस टॉल्सन है। Tolson was charged with bigamy. Bigamy मतलब दो शादियाँ कर लेना, पहले हस्बैंड के अलाइव होते हुए आपने दूसरी शादी कर ली। As she married during the life time of her former husband. उन्होंने गुड फेथ में बिलीव किया और रीजनेबल ग्राउंड पे बिलीव किया कि जो उनका पहला फॉर्मर हस्बैंड था वो उनकी डेथ हो चुकी थी उनकी सेकंड मैरिज के टाइम पे। मतलब जब मान लो टॉलसन ने शादी करी एक्स से, ठीक है, उनको लगा कि जो उनके वाई हस्बैंड थे उनकी डेथ हो चुकी, लेकिन रियलिटी में असल में हुई नहीं थी। उन्होंने अच्छे से पता कर लिया, रीजनेबल ग्राउंड्स, रिश्तेदारों वगैरह से पूछ लिया, सबसे पूछ लिया, वो थे ही नहीं। तो उनको लगा कि भाई उनकी डेथ हो चुकी है, उन्होंने सेकंड मैरिज कर ली एक्स से, तो उनको बायगैमी की सज़ा नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? क्योंकि वो एक मिस्टेक ऑफ फैक्ट थी, उन्हें गलत पता चला था कि उनकी हस्बैंड की डेथ हो चुकी है, इसलिए वो लायबल नहीं है, इस वाले केस में बच जाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट केस है। अब दूसरा एक केस है state of Maharashtra versus Meyer Hans George. ये वाला केस आपका मिस्टेक ऑफ लॉ पे है। ये क्या कहता है, अ फ्रेंच नेशनल जिसने जूरिच से ये मनीला जा रहा था, बीच में ये बॉम्बे एयरपोर्ट पे प्लेन रुका। यहाँ पर प्लेन रुकने के बाद उनकी सर्च हुई। सर्च होने पर दो ऑफिसर्स को उनके पास से क्या मिलता है, thirty four kilos of gold, चौंतीस किलो गोल्ड। थोड़े दिन पहले ही आरबीआई ने गाइडलाइंस दी थी कि कोई भी गोल्ड इंडिया से बाहर नहीं जा सकता। अब क्या है, ये चौंतीस किलो हमारे इंडिया में हुआ हुआ है, बॉम्बे एयरपोर्ट पे चौंतीस किलो पड़ा है। आरबीआई की गाइडलाइंस क्या कहती है कि जो भी गोल्ड बॉम्बे में है वो बाहर नहीं जाएगा। असल में ये फ्रेंच नेशनल कहाँ जाना चाहता था, मनीला जाना चाहता था, तो इनका जो गोल्ड था कन्फिस्केट हो गया। ये जो है रिस्ट्रिक्शन जो उन ऑफिसर्स ने इनका गोल्ड कन्फिस्केट कर लिया। उस फ्रेंच नेशनल ने प्लीड किया इग्नोरेंस ऑफ लॉ कि मुझे ऐसी गाइडलाइंस के बारे में पता ही नहीं था कि इंडिया में ऐसी कोई गाइडलाइंस है। तो जो कोर्ट था उन्होंने उसकी प्ली को रिजेक्ट कर दिया क्योंकि ignorance of law is no excuse, ठीक है, but his plea was rejected as ignorance of law is not excusable, ठीक है, क्योंकि मिस्टेक ऑफ फैक्ट नहीं था, लॉ का ही मिस्टेक था कि भाई पता ही नहीं यहाँ पे क्या हो रहा है। ऐसे तो फिर कोई पचास किलो सौ किलो कुछ भी देश की ट्रीटीज को, उनके लॉज को ब्रीच करते हुए कहीं पे भी निकल जाए। तो इस केस में उनके जो चौंतीस किलो थे वो इंडियन गवर्नमेंट ने रख लिए और उन्हें खाली हाथ बाहर भेज दिया, क्योंकि हमारे यहाँ पे लॉ उसी टाइम बना था कि कोई भी हमारे देश से बाहर गोल्ड को नहीं लेके जाया जा सकता, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आया हो, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, हम लोग पक्का से सॉल्व करेंगे। Thank you.